बच्चों, मैं Ravikant Sinha Elite Exam Point Official में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज हम आपके लिए लेकर आ गए English Grammar का पार्ट 1, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Numbers, genders और Articles को। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला Numbers इन English Grammar. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Numbers. Numbers क्या होता है? The numbers refers to the count of noun और प्रोनाउन। ठीक है, जहाँ पर नाउन और प्रोनाउन की गिनती होती है वो होता है number system, numbers in English grammar. जैसे बॉयज़, बॉय, बॉय की बात हो रही है एक व्यक्ति की, और बॉयज़ मतलब एक से ज़्यादा। Wife, wives, my, ours, ox, oxen, it, the. तो जहाँ पर Numbers की बात हो रही है मतलब सिंगल Numbers की, सिंगुलर, तो वहाँ पर सिंगल Numbers, प्लूरल मतलब एक से ज़्यादा यानी प्लूरल। ठीक है, the total number of all things, all, all किसके लिए यूज़ करते हैं? जहाँ पर सारी चीज़ों के लिए बात हो रही है। All children should be at in the school. ठीक है, तो यहाँ पर बात हो रही है सारे लोगों की, सारे बच्चों की, एक ही स्कूल में सारे बच्चे बैठे। एवरी जो वर्ड है, एवरी जो वर्ड है हर एक मेंबर के लिए। See members collectively as a group, जहाँ पर हर एक मेंबर को इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है, हर एक मेंबर्स की बात हो रही है तो वहाँ पर एवरी का यूज़ करेंगे। Every student in the class looks the same. ठीक है, ईच, ईच का मतलब हो गया सी, ईच का मतलब हो गया हर एक individual, see the individual member as a group. Each student has a different costume, हर एक स्टूडेंट की बात हो रही है, each student have different costume, अलग अलग लोगों ने, अलग अलग बच्चों ने अलग अलग कॉस्ट्यूम पहना है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं Numbers को, जहाँ पर सिंगुलर बात हो रही है, जब एक सिंगल पर्सन की बात हो रही है, प्लूरल मतलब हो गया एक से ज़्यादा की बात हो रही है। टाइप्स ऑफ नंबर, तो यहाँ पर टाइप्स ऑफ नंबर दो प्रकार के Numbers होते हैं। Singular, singular refers to count of only one of noun और प्रोनाउन, जहाँ पर एक व्यक्ति या एक वन नाउन और वन प्रोनाउन की बात हो रही है। Example pen, table, ant, father, goes etcetera. Plural में बात हो रही है refers to count of more than one of the noun, जहाँ पर एक से ज़्यादा नाउन या प्रोनाउन की बात हो रही है तो वहाँ पर हम यूज़ करेंगे प्लूरल नंबर। ठीक है, example pens, tables, ants, fathers, geese. ठीक है, इस प्रकार से हम लोग एक से ज़्यादा व्यक्ति की बात हो रही है तो वहाँ पर हम प्लूरल का यूज़ करेंगे। How to change number, numerous rules are there to change the numbers from singular to plural. पहला रूल क्या है? पहला रूल कहता है and general S is used at the end of the singular noun to make it plural. किसी भी नाउन को प्लूरल बनाने के लिए क्या है, लास्ट में एस लगा दिया जाता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं जैसे पेंसिल, तो लास्ट में लाइक एस लगा दिए तो पेंसिल्स हो गया, प्लूरल हो गया। काउस सिंगुलर है, काउस एस लगा दिए। हाउस, हाउसेस एस लगा दिए। डॉग, डॉग्स, मोबाइल, मोबाइल्स। इस प्रकार से हम यहाँ पर एस लगा के सिंगुलर को प्लूरल में बदल सकते हैं। Rule number 2, if there exist S, S H, C H, X and Z in the end, E S gets to be used. जहाँ पर हम यहाँ पर देख सकते हैं बस अगर सिंगुलर है तो बस का प्लूरल क्या हो जाएगा? बसेस, ES लग जाता है यहाँ पर, ठीक है। ES लगाने से हमारा जो है प्लूरल बन जाता है। डिश, डिशेस, ES लग गया। Branch, branches, fox, foxes, face, faces. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ES लगाने से लास्ट में जो वर्ड है वो प्लूरल बन जाता है। थर्ड है while pronunciation of CH is like K, just S is added at the end. यहाँ पर S आखिरी में जुड़ जाता है और प्रोनाउंसिएशन में CH K की तरह पढ़ा जाता है, तो वहाँ पर हम S लगा के प्लूरल बनाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मोनार्च, मोनार्च का क्या हो जाएगा? मोनार्च। पैट्रिक, पैट्रिक का पैट्रिचस, मैट्रिच, मैट्रिचस, स्टमक, स्टमक्स, हायरैक्स, हायरैक्स, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर S लगा लेते हैं। रूल नंबर 4 कहता है we replaces F और FE and then adds ES to finish it, ठीक है। जहाँ पर F और FE कोई वर्ड आ रहा है, ठीक है, वहाँ पर हम V लगा के और ES लगा के जो है वर्ड को प्लूरल बनाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थीफ, थीफ का क्या हो जाएगा? Thieves, THIEVES। Wife, wife का क्या हो जाएगा? Wives, WIVES। Knife, knife का क्या हो जाएगा? Knives, NIVES। Wolf, wolf का क्या हो जाएगा? वॉल्फ्स, ऐसा। लीफ, लीफ का क्या हो जाएगा? लीव्स। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं V, F को हटा दिया जाता है या FE को हटा दिया जाता है, उसकी जगह VES लगा दिया जाता है, ठीक। नेक्स्ट है यहाँ पर some require changing the middle vowels at the of the word to make it plural, ठीक है। यहाँ पर मिडिल वॉवल को हटाकर प्लूरल बनाया जाता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कुछ examples. Man, MAN, singular की बात हो रही है, प्लूरल बन जाएगा तो MEN, एक वर्ड बीच का एक वर्ड हट गया, ए वॉवल्स को हटा दिया गया और उसकी जगह दूसरा वॉवल ला दिया गया, मैन। वोमेन, वोमेन, यहाँ पर ई लगा दिया गया। Foot, feet, mouse, mice, tooth, teeth. तो इस प्रकार से हम सिंगुलर को प्लूरल में बदल लेते हैं। रूल नंबर 6 क्या कहता है? Some require EN, REN and NE to add at the last. जब यहाँ पर किसी भी सिंगुलर नाउन में EN, REN और NE जुड़ जाता है तो वो सिंगुलर नाउन प्लूरल नाउन बन जाता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ऑक्स, ऑक्स को अगर हम लोग आखिरी में EN जोड़ दिए तो ऑक्सन हो गया प्लूरल में। चिल्ड, चाइल्ड, चाइल्ड का बन गया चिल्ड्रन, ठीक है। ब्रदर, ब्रदर, ठीक है। काउ, काइन, सिस्टर, सिस्ट्रेन, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग किसी भी वर्ड के आखिरी में EN, REN और NE लगा के उसका प्लूरल बन सकता है, ठीक है। रूल नंबर 7 क्या कहता है? S to be added when there is a full in the end, FUL। जहाँ पर आखिरी में FUL जुड़ जाता है तो वहाँ पर S लगा के हम उसका प्लूरल बना सकते हैं। जैसे हैंडफुल, हैंडफुल का हो गया handfuls, mouthful, mouthfuls, spoonful, spoonfuls, armful, armfuls, capfuls, capfuls. पर besides adding S only in the end gets is done for few. तो यहाँ पर हम S लगाकर यहाँ पर हम सिंगुलर को प्लूरल बना सकते हैं। जैसे बुक सेल्फ, बुक सेल्फ तो बुक सेल्फ्स हो गया। Book case, book cases. Major general, major generals. तो यहाँ पर दो वर्ड एक साथ कॉम्बिनेशन है, जहाँ पर एक वर्ड में हम एस लगाकर दूसरे वर्ड पर एज it is रखते हैं। Poet laureates, poet laureates. Forget me not, forget me nots. तो इस प्रकार से हम सिंगुलर को प्लूरल बदल सकते हैं, जहाँ पर एक वर्ड को केवल एस लगाकर एंड में उसको प्लूरल में बदला जा सकता है, ठीक है। नाइन्थ रूल है, some singular nouns have no plural form, only used in singular. जहाँ पर कुछ सिंगुलर नाउन का कोई प्लूरल फॉर्म नहीं है, वहाँ पर सिंगुलर ही यूज्ड होता है। जैसे चाहे एक फर्नीचर हो चाहे एक से ज़्यादा, उसके लिए फर्नीचर ही यूज़ होता है। सीनरी, चाहे एक सीनरी हो चाहे एक से ज़्यादा, उसके सीनरी यूज़ होता है। इशू, चाहे एक इशू हो चाहे एक से ज़्यादा हो, इशू होता है। ब्रेड, एक हो चाहे एक से ज़्यादा हो, उसके लिए ब्रेड यूज़ होता है। एक्सपेंडिचर, फर्नीचर, इस प्रकार से सारे वर्ड ऐसे हैं जिनका सिंगुलर फॉर्म का कोई भी प्लूरल फॉर्म नहीं है, ठीक है। इसको हम प्लूरल के भी यही यूज़ करते हैं। रूल नंबर 10 है, though some nouns seems like singular but actually they are plural. कुछ जो नाउन है वो कैसे दिखते हैं, सिंगुलर की तरह दिखते हैं, बट वो एक्चुअल में क्या है, प्लूरल फॉर्म है। जैसे गवर्नमेंट, पीजेंट्री, पीजेंट्री हो गया, गवर्नमेंट हो गया, पीपल हो गया, कैटल हो गया, मैनकाइंड हो गया, ये सारे सिंगुलर की तरह दिखते हैं लेकिन ये प्लूरल फॉर्म है, ठीक है। हम इसे एक पर्टिकुलर ग्रुप के लिए यूज़ करते हैं, एक से ज़्यादा लोगों के लिए यूज़ करते हैं। Rule number 11, similarly some noun seems like a plural though they are singular. कुछ नाउन्स है प्लूरल की तरह दिखते हैं लेकिन एक्चुअल में वो सिंगुलर होते हैं। जैसे फिजिक्स, ये प्लूरल की तरह दिख रहा है लेकिन ये सिंगुलर है। फिजिक्स, फिजिक्स एक सब्जेक्ट ही है। पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स भी एक प्लूरल की तरह दिखता है लेकिन यहाँ पर ये सिंगुलर है। एथिक्स, न्यूज़, वेजेस, ये सारे क्या हैं, सिंगुलर हैं, हालांकि ये प्लूरल की तरह दिखते हैं जहाँ पर एस लगा हुआ है, ठीक है। Rule number 12, in case of letters, numbers and other symbols it takes apostrophe E and S to change it. जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं रूल नंबर 12 में, जहाँ पर लेटर्स, Numbers और सिंबल दिए गए हैं, ठीक है, यहाँ पर एपोस्ट्रोफी एस लगा के उसको चेंज किया जाता है। जैसे Sam, write your G and Y S clearly, John S 5 S and 3 8 S। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5S जोड़ दिया गया, 8S जोड़ दिया गया, एपोस्ट्रोफी एस लगा के एस जोड़ दिया गया है। Sam write your G S Y S clearly, ठीक। रूल नंबर 13 है, there is no specific rule for changing the number of pronouns, it's all about memorizing. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कई ऐसे जो नंबर ऑफ प्रोनाउंस हैं जो इसके लिए कोई स्पेसिफिक रूल नहीं है। जैसे आई का प्लूरल फॉर्म क्या हो गया, वी।
हिम और हर का क्या हो गया? देम। माई का क्या हो गया? Are. Your का क्या हो गया? Your. Mine का क्या हो गया? आर्स। This का क्या हो गया? दीज. मी का क्या हो गया? अस। दैट का क्या हो गया? Those. You का क्या हो गया? You. It का क्या हो गया? दे। ठीक है, ही और शी का क्या हो गया? दे। हिज और हर का क्या हो गया? देयर. तो इस प्रकार से हम कोई भी स्पेसिफिक यहाँ पर रूल नहीं होता अगर वहाँ पर प्रोनाउन जब बात हो रही है प्रोनाउंस की, चाहे वो सब्जेक्ट प्रोनाउन हो चाहे ऑब्जेक्ट प्रोनाउन हो। ठीक है, आगे बात करते हैं Gender की। Gender क्या होता है? Gender refers to the socially constructed roles, behaviour, activities, attributes that a given society consider appropriate for man and women. ठीक है, तो यहाँ पर gender is a category of noun. एक Gender क्या है? कैटेगरी, नाउन का एक कैटेगरी है जहाँ पर हम डिसाइड करते हैं कि कौन मेल है, कौन फीमेल है और कौन जो है न्यूट्रल है। ठीक है, तो यहाँ पर मस्कुलाइन, यहाँ पर जो मेल की बात हो रही है, रोस्टर, मैन। फेमाइन का क्या हो जाएगा? हैन, वोमेन। न्यूट्रल का क्या हो जाएगा? Chicken, chicken, doctor, doctors. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं न्यूट्रल में क्या है, दोनों में आ जाता है, मतलब चाहे वो मेल डॉक्टर हो चाहे फीमेल डॉक्टर हो, डॉक्टर डॉक्टर ही होता है। ठीक, Gender ऑफ नाउन, यहाँ पर हम देख सकते हैं अलग अलग एग्जाम्पल। सबसे पहले मेल में आता है boy, man, father and son, grandfather, king. ठीक है, फेमाइन में क्या जाता है? Girl, woman, mother and daughter, grandmother, queen. Neuter में क्या जाता है? Car, table, boat, tree, house. इस प्रकार से ये सारे क्या हैं, तीनों भाग में डिवाइड किया गया है, राइट। एनिमल्स में हम देख सकते हैं bear, cat, duck, elephant, fox, goose, sheep, swan, horse, chicken. ठीक है, boar, tom, drake, bull, dog, gender ram, cob, stallion, rooster, show, screen, duck, cow, vixen, goose, ewe, pen, mare. तो इस प्रकार से हम यहाँ पर इसको डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं what is article. Article can be taken as one of the determinants और a sub class of determiners which determinants noun. They are also known as demonstrative adjective. It is often taken to be a separate part of speech. इसको स्पीच से, पार्ट ऑफ स्पीच से अलग रखा गया है। तो Articles यहाँ पर दो प्रकार से डिवाइड किए गए हैं। इसको डिटर्मिनर्स भी बोला जाता है क्योंकि ये नाउन्स को डिटरमाइन करता है। तो Articles को दो भागों में डिवाइड किया गया है, इनडिफिनिट आर्टिकल और डेफिनेट आर्टिकल। इनडिफिनिट आर्टिकल मतलब कोई स्पेसिफिक, कोई विशेष चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है। इनडिफिनिट आर्टिकल जनरल चीज़ों के लिए। ठीक है, डेफिनेट आर्टिकल में हम यूज़ करते हैं द, कोई विशेष चीज़ें हैं जो पर्टिकुलर एग्जिस्ट करती है उसके लिए the use किया जाता है, और इनडिफिनिट Articles उसके लिए यूज़ किया जाता है ए और एन। ठीक है, अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कुछ एग्जाम्पल्स कैसे हम ए एन को फिल करते हैं। ए जो आपका इनडिफिनिट आर्टिकल है उसमें ए और एन का लगा के रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ए और एन कहाँ लगता है? एन जो लगता है वोवल साउंड्स के पहले लगता है, यानी ए ई आई ओ यू, यानी आ ई ई ओ उ ए ए औ अ अम। तो यहाँ पर कॉन्सोनेंट साउंड के पहले क्या लगता है? अ लगता है, और वोवल साउंड के पहले क्या लगता है?
एन लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ I have car, car को अगर हम पढ़ते हैं तो कार का शुरुआती जो अक्षर है उच्चारण करते समय, तो हमारे पास उच्चारण करते समय का, तो यहाँ पर का आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर वोवल साउंड नहीं आ रहा है, क्या साउंड आ रहा है, कॉन्सोनेंट साउंड आ रहा है। तो यहाँ पर हमने क्या यूज़ किया, आ। He is eating apple, apple, तो यहाँ पर क्या यूज़ हो रहा है, ए, एप्पल, तो यहाँ पर एन आ गया, वोवल आ गया। She brings ice cream, तो यहाँ पर एन आ जाएगा, ठीक है। English is dash easy language, easy, a, easy, an, ठीक है। I am writing dash letter, letter, ल, लेटर, तो ये कॉन्सोनेंट साउंड है, तो यहाँ पर आ गया। I am making dash video, a video, तो यहाँ पर भी कॉन्सोनेंट साउंड आ गया। Jai has come without dash umbrella, umbrella आ रहा है पहले, तो यहाँ पर ये वाला आ रहा है, तो यहाँ पर एन लग जाएगा, वोवल साउंड्स, ठीक है। I am a student, consonant sound. He was waiting for me for dash hour, R R है ना, आवर नहीं बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, आर, तो आर आ रहा है तो आर है यहाँ पर, vowel sound N. Ramesh is dash honest man, Ramesh is an honest man, honest आ रहा है ना, तो यहाँ पर भी वोवल साउंड आ रहा है। I saw dash one eye man, व व व, तो ये कॉन्सोनेंट साउंड है, तो यहाँ पर आई लिख दिए, ठीक है। Mister Jaikant Shikre is dash MLA, Mister Jaikant Shikre is an MLA, MLA को जब हम स्पेल करते हैं तो ऐसा लिखते हैं MLA, तो ए आ रहा है, तो यहाँ पर कौन सा वोवल साउंड आ रहा है, तो एन लगा दिया यहाँ पर। She went to a university, university में यू यहाँ पर लिखा है, ऐसा नहीं समझेंगे, यहाँ पर समझेंगे यूनिवर्सिटी को प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो यू आता है, वाई आता है, तो Y is not a vowel, ठीक है। तो इस कारण से हम यहाँ पर ए का यूज़ किए। Write the correct form of indefinite articles into the gaps, तो यहाँ पर करेक्ट Articles फिल करना है। We read a book, we read a book, ठीक है। There is dash new English book on the desk, there is a new English book on the desk. She is reading old, old को हम पढ़ेंगे ओ आ रहा है, तो यहाँ पर एन आ जाएगा। She is reading an old comics, तो ये vowel sound. They have got dash idea, they have got idea, a idea N, तो यहाँ पर भी एन आ रहा है, ठीक है। He is drinking dash cup of coffee, he is drinking का, यहाँ पर कॉन्सोनेंट साउंड ए का यूज होगा। The girl is dash pilot, the girl is a pilot, ठीक है। Leipzig has dash airport, airport N. This is dash expensive bike, this is an expensive bike, यहाँ पर एन लग जाएगा। Look there is A bird flying, my father is an honest person, my friend likes to be an astronaut. तो इस प्रकार से हम यहाँ पर वोवल साउंड के पहले एन और कॉन्सोनेंट साउंड के पहले ए का यूज़ करके इसको फिल करते हैं, ठीक है। उम्मीद है वीडियो काफ़ी आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले पार्ट में ग्रामर के, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और देखते रहिए elite exam point official Ravi के साथ। All the best, thank you so much.